नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। तुर्की में आए विनाशकारी भूकंप को 10 दिन हो चुके हैं। अब तक इकतालीस हज़ार से ज़्यादा लोगों की लाशें बरामद की जा चुकी है। अभी भी रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। इस बीच कई करिश्माई घटनाएं सामने आई है, जिसमें 10 दिन बाद मलबे से एक लड़की जिंदा निकाली गई है। ईश्वरीय चमत्कार की घटना दक्षिणी तुर्की के कहारनमारस शहर में सामने आई है। यहाँ 17 साल की लड़की एलीना ओल्मेज भूकंप के 10 दिन बाद मलबा हटाने पर जिंदा मिली। एलिना के चाचा ने उसे गले लगाते हुए कहा कि हम उसे बचाने के लिए रेस्क्यू दल के लोगों को कभी नहीं भूलेंगे। रेस्क्यू में शामिल टीम के लोग भी लड़की को देख करके चौंक गए, क्योंकि वहाँ भीषण ठंड के बावजूद मलबे में 10 दिनों तक दबी रही और मलबा हटाने पर जिंदा मिली। रेस्क्यू ऑपरेशन में शामिल दल के लोगों ने तुर्की के मीडिया को बताया कि एलिना को भूकंप में ढह चुके एक अपार्टमेंट के ब्लॉक से निकाला गया। रेस्क्यू ऑपरेशन में शामिल कर्मचारी अली अकडोगन ने जो जानकारी दी वो काफ़ी चौंकाने वाली है। एक बार आंख खोली फिर उसने बंद कर ली थी। उसे तो उम्मीद ही नहीं थी कि वो इस दुनिया को फिर से देख पाएगी। अली आगे कहते हैं कि हम पिछले एक हफ्ते से मलबा हटाने का काम कर रहे हैं। जब भी हमें कोई जीवित शख्स या जानवर तक मिलता है तो हमें खुशी होती है, हम किसी के काम आए, हमारा रेस्क्यू ऑपरेशन किसी को जिंदा निकाल पाया। बता दें कि तुर्की में भूकंप के झटके 6 फरवरी को आए थे। पहला झटका चार बज के सत्रह मिनट पर सुबह आया। रिक्टर स्केल पर इसकी तीव्रता 7.8 मैग्नीट्यूड थी। भूकंप का केंद्र दक्षिणी तुर्की का गाजियाटेप था। इससे पहले कि लोग इसमें संभल पाते, कुछ देर बाद ही भूकंप का दूसरा झटका आया। रिक्टर स्केल पर इसकी तीव्रता 6.4 मैग्नीट्यूड थी। भूकंप के झटकों का यह दौर यहीं नहीं रुका। इसके बाद 6.5 तीव्रता का एक और झटका लगा, यानी कि सीरियल झटका। भूकंप के इन झटकों ने मलांटया, सनली उर्फा, ओस्मानिये और दियारबाकिर सहित 11 प्रांतों में तबाही मचा दिया। शाम 4 बजे भूकंप का एक और चौथा झटका। इस झटके ने ही सबसे ज़्यादा तबाही मचाई, जिसके डेढ़ घंटे बाद शाम साढ़े पाँच बजे भूकंप का पांचवा झटका आया था। इस तरीके से सीरियल, सीरियल किलर साबित हुआ। एक के बाद एक भूकंप के झटके, वो भी पांच, और भी छोटे-मोटे जो झटके आए वो अलग है। पांच बड़े झटकों ने सीरिया की तस्वीर बदल दी। अब तक इकतालीस हज़ार से ज़्यादा लोग मारे जा चुके हैं। पूरी दुनिया ने मदद के लिए हाथ बढ़ाया है। भारत ने भी ऑपरेशन दोस्त के तहत अपनी एनडीआरएफ की टीम और मदद भेजी। अभी तक रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है। ईश्वर का लाख लाख शुक्र कि एक ज़िंदगी दस दिन बाद भी जिंदा मिली। रहिए ना बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.